हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Coherent Sources के बारे में पढ़ेंगे कि Coherent Sources क्या होते हैं। Coherent Sources, और इसी वीडियो में ही हम ये देखेंगे कि Path difference और Phase difference क्या होता है और Path difference और Phase difference में रिलेशन क्या होता है। ठीक है, देखिए, जब हमें कोई इंटरफेरेंस पैटर्न को दिखाना होता है या इंटरफेरेंस पैटर्न को ऑब्टेन करना होता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो हमारे पास जो वो पैटर्न है वो कंटिन्यूस है। जैसे कि हमारे पास इंटरफेरेंस पैटर्न हमने यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में देखा था कि जो वो पैटर्न आ रहा था, पहले डार्क फ्रिंज फिर bright fringe, dark bright dark bright, मतलब अल्टरनेट डार्क और ब्राइट fringes आ रही थी। तो जो वो fringes हैं वो कंटिन्यूस होनी चाहिए, ठीक है, तभी हमें अच्छा सा इंटरफेरेंस पैटर्न दिखेगा। ठीक है, तो एक अच्छा सा इंटरफेरेंस पैटर्न दिखने के लिए क्या होना चाहिए, हमारे पास जो सोर्सेज हैं वो कोहेरेंट होने चाहिए। Coherent sources का क्या मतलब होता है? The coherent sources, the two coherent sources, coherent sources क्या होते हैं वो देखते हैं। The two coherent sources are those which should, which should emit light waves continuously of same wavelength और फ्रिक्वेंसी। मतलब कि Coherent sources कौन से होते हैं, दो Coherent sources कौन से होते हैं जो कंटिन्यूसली लाइट वेव्स को एमिट करें, ठीक है, और उनकी जो वेवलेंथ और फ्रिक्वेंसी वो क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए उन लाइट वेव्स की। ठीक है, और दूसरा पॉइंट क्या है, the two waves are either in the same phase और हैव कांस्टेंट Phase difference. जो दो वेव्स जो निकलेंगी, दो Coherent sources में से जो दो, दो वेव्स निकलेंगी, उनका जो फेस है वो सेम होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि उनका फेस सेम ही हो, उन पर उनमें जो Phase difference है वो भी वो भी कांस्टेंट हो सकता है। ठीक है, सेम फेस भी होना, सेम फेस होना चाहिए, मैं फेस सेम होना चाहिए, या फिर कांस्टेंट Phase difference होना चाहिए। ये हम पढ़ेंगे कि Phase difference क्या होता है, Path difference क्या होता है, इसी वीडियो में हम कवर करेंगे। ठीक है, अभी के लिए आप ये समझ लो कि Coherent sources ऐसे सोर्सेज होते हैं, तो ऐसे दो सोर्सेज होते हैं जो कंटिन्यूसली लाइट वेव्स को एमिट करते हैं, ठीक है, और उनकी जो वेवलेंथ और फ्रिक्वेंसी सेम होती है। ठीक है, और जो दो, दो वेव्स जो निकलेंगी, ठीक है, जहाँ तो उनका सेम फेस होगा या फिर उनका जो Phase difference है वो कांस्टेंट होगा। आपको इतना तो पता है, जैसे ये एक वेव जा रही है, ये एक वेव है, इसकी एक साइकिल ये कंप्लीट होगी। ठीक है, ये क्या होता है, ये ज़ीरो, इसमें एंगल क्या होता है, पाई होता है, और ये क्या होता है, टू पाई होता है। ठीक है, जब हम इसके डिस्टेंस को, वेव के डिस्टेंस को एंगल की टर्म्स में मेजर करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, Phase difference कहते हैं। ठीक है, चाहे वो एंगल रेडियन में हो, चाहे वो डिग्री में हो। ठीक है, यहाँ देखिए हमने इसको कैसे मेजर किया, यहाँ एंगल इसका पाई हो गया और आगे ट्रैवल करते करते इसका एंगल टू पाई हो गया। तो हम यहाँ क्या, क्या कहेंगे कि ये फेस, फेस है। ठीक है, यहाँ टू पाई फेस है, यहाँ पाई फेस है। ठीक है, और इस वेव ने यहाँ से यहाँ तक कितना पाथ ट्रेवल किया है, ठीक है ना, तो वो हमने कह सकते हैं लैम्डा पाथ ट्रेवल किया है, ठीक है। तो इसको कहते हैं पाथ, ठीक है। एंगल्स की टर्म में बात करेंगे तब हम फेस की बात करते हैं, और जब हम लैम्डा की टर्म्स में बात करते हैं या हम कह सकते हैं वेवलेंथ की टर्म्स में बात करते हैं, तब हम क्या कहेंगे कि कितना पाथ उस वेव ने ट्रैवल किया है, ठीक है। तो ये मैं अभी भी आपको मतलब कि अच्छी तरह बताऊंगा, ठीक है। अभी के लिए मैंने आपको बता दिया कि coherent sources में क्या होना चाहिए, जो ये पाथ सॉरी ये जो ये Phase difference है ये सेम होना चाहिए या कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। देखिए जैसे ही एक ये वेव है, ठीक है, ये एक वेव जा रही है ऐसे आगे तक जा रही है, ठीक है। ऐसे एक और वेव है वो भी ऐसे ही आगे जा रही है, ठीक है। अब देखिए ये दोनों वेव मान लेते हैं कि इन, इन्होंने एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज किया, ठीक है। सुपर इम्पोज करेंगे तो जो ये क्रेस्ट है इस क्रेस्ट के ऊपर ही फॉल कर रहा है और ये ट्रफ ट्रफ के ऊपर ही फॉल कर रहा है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है इसी पॉइंट से जाके मीट करेगा, ठीक है, और जो ये पॉइंट है इसी पॉइंट के साथ जाके मीट करेगा। मान लेते हैं ये ऐसे इसने मीट कर लिया, ठीक है। तो यहाँ देखिए यहाँ फेस का कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। यहाँ ये भी जो है एंगल पाई बना रही है, ठीक है, जो ये वेव है यहाँ भी एंगल ये टू पाई बना रही है, ठीक है, और यहाँ ज़ीरो बना रही है, मतलब कि फेस का कोई डिफरेंस नहीं है। ट्रफ ट्रफ के साथ जब मैच करता है, क्रेस्ट क्रेस्ट के साथ मैच करता है, इसका मतलब यहाँ Phase difference क्या है, सेम है, ठीक है। सॉरी Phase difference यहाँ क्या है, ज़ीरो है, ठीक है, कोई फेस का डिफरेंस है ही नहीं, ठीक है। जहाँ हम कह सकते हैं जो फेस है वो क्या है, सेम है, सेम फेस में ये वेव आगे को प्रोपागेट कर रही है, ठीक है, सेम फेस में, ठीक है। और जहाँ हम Phase difference की बात करें तो Phase difference क्या होगा, ज़ीरो होगा। जो फेस सेम है तो दोनों को आप जब मतलब कि माइनस करोगे या उसका डिफरेंस निकालोगे तो वो क्या होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। जैसे दो नंबर्स हैं थ्री और थ्री, ये सेम है तो इनका जो डिफरेंस होगा वो ज़ीरो ही होगा ना। इसी तरह ये फेस क्या है, सेम है, दोनों वेव्स के फेस सेम है, तो उन दोनों का जो Phase difference है वो भी क्या होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है ना। तो ये कहा गया है कि दो coherent sources कब, मतलब कि दो लाइट वेव्स कब कोहेरेंट होती हैं, जब उनका फेस क्या हो, जहाँ तो सेम हो, फेस क्या हो, सेम हो, या उनका जो Phase difference है वो ज़ीरो हो, या हम कह सकते हैं कि उनका जो Phase difference है वो कांस्टेंट हो। कांस्टेंट कैसे, ये तो मैंने ज़ीरो का समझा दिया कि ज़ीरो कैसे हो सकता है। कांस्टेंट देखिए, जैसे ये एक वेव है, ये एक वेव है, ठीक है, ऐसे ट्रैवल की, ठीक है, एक दूसरी वेव है, इसी के ऊपर सुपर इम्पोज करवाया और ऐसे ट्रैवल किया, ठीक है। अब देखिए यहाँ जो जितना Phase difference यहाँ है उतना ही Phase difference यहाँ है, ठीक है। आगे उतना ही Phase difference यहाँ होगा, उतना ही Phase difference इतना होगा। जैसे आगे आगे बढ़ेगी, मान लेते हैं आगे और बढ़ी, एक साइकिल और इसने कंप्लीट करी और ये इसने एक और साइकिल ऐसे कंप्लीट कर ली, तो Phase difference यहाँ क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। जितना Phase difference यहाँ है, ये और ये जो फेस है, जितना डिफरेंस यहाँ है उतना ही यहाँ है, उतना ही यहाँ है, उतना ही यहाँ है, तो यहाँ जो Phase difference है वो क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो ऐसे मैं आपको बस ये बताना चाह रहा था कि सेम फेस और कांस्टेंट फेस का क्या मतलब है, ठीक है, या Phase difference ज़ीरो का क्या मतलब है, ठीक है। इसी तरह जो लाइट वेव्स हैं उनकी जो वेवलेंथ है, जो निकल मतलब कि जो वेवलेंथ है वो क्या होनी चाहिए, लाइट वेव्स की सेम होनी चाहिए। मतलब कि वेवलेंथ क्या होती है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, मतलब कि एक कंप्लीट साइकिल का जो डिस्टेंस होता है लैम्डा, वो दोनों वेव्स का क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, सेम वेवलेंथ होनी चाहिए, ठीक है, तब हम कहेंगे कोहेरेंट, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा दो लाइट वेव्स को हम कब कोहेरेंट कहते हैं, जब उनकी जो फ्रीक्वेंसी या फिर जो मतलब कि वेवलेंथ है वो क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है। और जो दोनों वेव्स हैं उनमें जो Phase difference है वो यहाँ ज़ीरो हो या कांस्टेंट हो, या हम कह सकते हैं कि जो फेस है वो सेम हो, ठीक है। सेम का मतलब क्रेस्ट क्रेस्ट के ऊपर मीट मीट करे, ट्रफ ट्रफ से मीट करे, ठीक है। ये Phase difference है भी तो वो Phase difference कांस्टेंट होना चाहिए आगे जाते जाते, ठीक है। तो ये थे Coherent Sources, को, दो Coherent sources कब होंगे, ठीक है। अब देखिए हम दो को मतलब कि जैसे Coherent sources हैं उनको हम ऑब्टेन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हम दो अलग अलग लाइट, जैसे हमने यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में किया था, हमने उसमें क्या किया था, एक स्लिट ली थी, उसमें हमने दो पिन होल्स कर दिए थे, यहाँ एक होल कर दिया, यहाँ होल कर दिया था, ठीक है। कोहेरेंट सोर्स के लिए दो सोर्सेज लाइट के होने चाहिए, ठीक है ना। अब ये दो सोर्सेज हैं, ठीक है, ये एक हमने होल कर दिया, यहाँ होल कर दिया, यहाँ से अंदर लाइट जाएगी और यहाँ से अंदर लाइट जाएगी, ठीक है। तो यहाँ हम ऐसे भी तो कर सकते हैं, एक बल्ब यहाँ रख दिया, एक बल्ब यहाँ रख दिया, दोनों को अलग अलग इल्यूमिनेट करवाया, ठीक है। पर उस केस में जो वेवलेंथ है वो ज़रूरी नहीं है कि दोनों की सेम हो, ठीक है। तो Coherent sources तभी होते हैं, Coherent sources हम तभी इनको कह सकते हैं जब इनका जो सोर्स है लाइट का, जहाँ से लाइट आ रही है ना, वो जो लाइट है वो एक ही हो, एक ही लाइट से ये दोनों इल्यूमिनेट हो रहे हों और इनमें से ये लाइट बाहर जा रही हो, ठीक है, मतलब कि एक ही सोर्स हो। जैसे कि यहाँ हमने एक और स्लिट रख दी थी, ठीक है, और यहाँ लाइट फॉल करवाई थी हमने, इल्यूमिनेट करवाई थी फाइल लाइट को, ठीक है, लाइट को यहाँ इल्यूमिनेट करवाया था और यहाँ से यही लाइट इसमें से भी पास हुई थी और इसी में से भी पास हुई थी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ये दो सोर्स जो लाइट के बने हैं हमारे पास, दो लाइट के सोर्स जो बने हैं एक ही सोर्स से बना है, ठीक है। तो तभी हम कोहेरेंट कहेंगे इसको, क्योंकि एक ही लाइट है, ठीक है, इसकी वेवलेंथ अब एक ही लाइट है, इसकी वेवलेंथ सेम ही होएगी, ठीक है ना। अब यही लाइट इसमें से पास कर रही है, यही लाइट इसमें से पास कर रही है, तो दोनों जो लाइट्स यहाँ से निकलेंगी दोनों की जो वेवलेंथ है सेम ही होएगी, क्योंकि यही लाइट पास हो रही है, ठीक है, और फ्रिक्वेंसी भी सेम होएगी, इनमें Phase difference या सेम होएगा या फिर कांस्टेंट कह सकते हैं हम, ठीक है। तो ये थे आपके Coherent sources. तो Coherent sources कौन से होते हैं, जो लाइट वेव्स को कंटिन्यूसली एमिट कर सकें और लाइट वेव्स की सेम वेवलेंथ होनी चाहिए और सेम फ्रीक्वेंसी, ठीक है। और दूसरा जो दो लाइट वेव्स हैं वो यहाँ तो सेम फेस में हो या फिर उनका जो phase difference, मतलब कि जो जहाँ उनका कांस्टेंट Phase difference हो, ठीक है। अब हम ये देखते हैं जी आपको इंटरफेरेंस fringes या इंटर, इंटरफेरेंस बैंड्स जो आपने यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में बनाए थे वो आपको अच्छे चाहिए, तो उसके लिए आपके क्या क्या कंडीशंस होनी चाहिए, ठीक है ना। तो अच्छे इंटरफेरेंस बैंड्स बनाने के लिए आपकी क्या क्या कंडीशंस है वो देखते हैं। और एक बात और, आप इसमें एक और चीज़ नोट कर लो coherent sources में, जो मैंने आपको अभी बता दिया है कि जो Sources of light हैं, जैसे कि दो coherent sources of lights हैं वो इंडिपेंडेंट नहीं होने चाहिए। मैंने अभी बताया कि यहाँ अलग बल्ब रख दिया, यहाँ अलग बल्ब से इल्यूमिनेट करवाया, तो ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये अलग-अलग नहीं होने चाहिए, एक ही पेरेंट सोर्स होना चाहिए, यहाँ एक ही पेरेंट सोर्स होना चाहिए, ठीक है, एक ही पेरेंट सोर्स होना चाहिए। यहाँ से एक ही लाइट जो हो वो दो coherent sources का काम करे, ठीक है ना। एक ही लाइट यहाँ से आई और यही लाइट यहाँ से भी निकली, यहाँ से भी निकली, तो उसका Coherent source एक का ही काम, मतलब एक ही काम करे, पेरेंट सोर्स एक ही होना चाहिए, ठीक है, दो Coherent sources को ऑब्टेन करने के लिए। तो क्या कंडीशंस हैं, conditions for getting good interference fringes. हमें ये गुड अच्छी इंटरफेरेंस fringes चाहिए तो क्या क्या कंडीशंस हैं। तो जो पहली कंडीशन है वो क्या है, वही बात है कि जो सोर्सेज हैं वो क्या होने चाहिए, कोहेरेंट होने चाहिए। जो जिन भी हम दो सोर्सेज से लाइट को पास करवा रहे हैं, जब जिन दो सोर्सेज से हमें लाइट मिल रही है और उन दो सोर्सेज से जब इंटरफेरेंस होगा तो हमें क्या मिलेगी, fringes मिलेंगी, ठीक है ना। तो जो वो दो सोर्सेज से लाइट जो हमें मिल रही है वो दो सोर्सेज क्या होनी चाहिए, कोहेरेंट होनी चाहिए, ठीक है। दोनों जो लाइट वेव्स हैं उनकी सेम फ्रिक्वेंसी, सेम वेवलेंथ और सेम फेस या फिर constant path phase difference, sorry phase difference होना चाहिए, ठीक है। तो the two sources must be coherent, पहल, पहला तो ये है मस्ट बी कोहेरेंट। दूसरा क्या है, दूसरी कंडीशन क्या है कि जो एम्पलीट्यूड है दोनों वेव्स के वो इक्वल होने चाहिए। जो इक्वल नहीं है तो अप्रोक्सीमेटली या नियरली इक्वल तो होने चाहिए, ठीक है। एम्पलीट्यूड मैंने आपको बताया था, जैसे ये एक वेव जा रही है तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होता है, एम्पलीट्यूड होता है, ठीक है, ये एम्पलीट्यूड होता है, ठीक है। तो जो एम्पलीट्यूड है दोनों वेव्स के, ठीक है, जो इसमें से भी निकल रही है इसमें से भी निकल रही है, इनके जो एम्पलीट्यूड है वो क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए या फिर नियरली सेम होने चाहिए, ठीक है। तो the amplitudes of, of two waves should be equal और नियरली इक्वल, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है, the two sources should be very narrow. जो दो सोर्सेज हैं Coherent sources, जैसे ये दो Coherent sources है ना, तो ये नैरो होनी चाहिए, मतलब कि जैसे ये स्लिट है ये बहुत ज़्यादा नैरो होनी चाहिए, ठीक है। फोर्थ क्या है, जो दो सोर्सेज हैं, ये वाले दो सोर्सेज हैं, ठीक है, ये बहुत पास पास होने चाहिए, ठीक है, ज़्यादा दूर नहीं होने चाहिए। The two sources should be very close to each other. ऐसा क्यों होना चाहिए? जो ये पास पास होंगे तभी तो ये एक साथ मतलब कि इंटरफेरेंस करेंगे, तभी जो ये लाइट जो हमारी वेव्स हैं, ये लाइट जो वेव्स हैं, ये इस लाइट वेव्स के साथ इंटरफेरेंस करेंगे, ठीक है ना, ये इसके क्रेस्ट या ट्रफ इसके ऊपर फॉलो होंगे, ठीक है, इसलिए ये पास पास होने चाहिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा पास होने चाहिए, ठीक है, तभी ये इंटरफेयर करेंगे और हमें ब्राइट और डार्क fringes मिलेंगी, ठीक है, जहाँ फिर हम कह सकते हैं कंस्ट्रक्टिव या फिर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगी। फिफ्थ पॉइंट देखते हैं। फिफ्थ क्या है, the source of light should be strong. जो लाइट का सोर्स है वो क्या होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। The source of light should be strong. जहाँ से भी लाइट आ रही है वो सोर्स क्या होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, हमें स्ट्रॉन्ग लाइट मिलनी चाहिए, ठीक है। और लास्ट पॉइंट क्या है, लास्ट पॉइंट क्या है गुड fringes के लिए कि जो हमें जो लाइट जो हम यूज़ करेंगे यहाँ, जो हम यहाँ लाइट यूज़ करेंगे वो मोनोक्रोमैटिक होनी चाहिए, ठीक है, उसकी सिर्फ सिंगल वेवलेंथ होनी चाहिए, एक ही वेवलेंथ होनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि सोडियम लैम्प एग्जाम्पल है, सोडियम लैम्प मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, ठीक है। The source should be of monochromatic light, the source should be of monochromatic light, monochromatic light, ठीक है। तो ये थी आपकी कंडीशंस गुड इंटरफेरेंस पैटर्न को ऑब्टेन करने के लिए। देखते हैं phase difference and path difference और इसमें रिलेशन क्या होता है आपस में इन दोनों में, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था फेज अब जब हम कब कहते हैं, जब हम एंगल से, हम वेव के एंगल को देखते हैं, ठीक है, क्या एंगल से हम देखते हैं कि कितना उसने ट्रैवल किया है। यहाँ एंगल, ये एक पूरी साइकिल होती है, ठीक है, ये हाफ साइ-, हाफ पॉजिटिव साइकिल होती है, ये नेगेटिव साइकिल होती है, ठीक है, और इस ये पूरी हमारी एक वेव की साइकिल होती है, ठीक है। यहाँ एंगल ज़ीरो होता है, यहाँ पाई और यहाँ टू पाई, ठीक है। तो ये क्या है हमारा फेस, ठीक है। यहाँ इसने पाई ट्रैवल किया, इसने यहाँ, यहाँ तक आते आते टू पाई ट्रैवल कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा फेस है, ठीक है। तो Phase difference क्या होगा, जैसे Phase difference के लिए तो हमें दो वेव्स चाहिए, तभी तो उन दोनों में हम डिफरेंस पता कर पाएंगे कि कितना फेस का डिफरेंस है, ठीक है। अब देखिए ये वेव यहाँ से शुरू हुई और यहाँ ख़त्म होगी। अब देखिए दूसरी वेव है जो ऐसे मान लेते हैं कि ये ऐसे आ रही है, ठीक है, ये हमारी दूसरी वेव है, ठीक है। तो देखिए ये पीछे भी कुछ चल रही होगी ऐसे, ठीक है ना, ऐसे कुछ चल रही होगी ये वेव, ठीक है। तो ये इसका ज़ीरो होगा, ये इसका क्या होगा, पाई होगा, ये यहाँ टू पाई होगा और यहाँ ये पाई होगा, फिर से अगली जो वेव स्टार्ट होगी, ठीक है। तो यहाँ आप डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हो कितना होगा, सॉरी यहाँ थ्री पाई होगा, ठीक है। ये पाई, ये ज़ीरो, ये पाई, यहाँ तक टू पाई, फिर ये थ्री पाई, फिर यहाँ तक फोर पाई, ठीक है। तो ये थ्री पाई होगा, इसी वेव का जो मैं डॉटेड बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये वेव तो यहाँ से यहाँ तक एंड होकर यहाँ आ रही है, मतलब कि यहाँ तक ये टू पाई डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, ठीक है। और जो ये डॉटेड वाली वेव है यहाँ थ्री पाई डिस्टेंस को ट्रैवल कर रही है, ठीक है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ Phase difference कितना है, three pi minus two pi, तो कितना आ गया पाई, मतलब कि यहाँ पाई का Phase difference है, ठीक है ना। तो ये होता है हमारा Phase difference, हम इसको ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे कि ये एक, एक साइकिल है, ठीक है, और दूसरी जो साइकिल है वो पीछे से स्टार्ट होके आ रही है, ठीक है ना, और यहाँ तक पहुँचते पहुँचते उसने थ्री पाई डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया, या थ्री पाई फेस उसने ट्रैवल कर लिया, ठीक है। तो ये वाला जो फेस है, ठीक है, मतलब कि उसने कितना फेस एक्स्ट्रा ट्रैवल कर लिया, कितना ट्रैवल किया, पाई, ठीक है, और वो कुछ पीछे से भी चल के आ रही थी ना, तो उसने यहाँ तक आते आते पाई फेस ज़्यादा ट्रैवल कर लिया, ठीक है, किसके मुकाबले, ये सॉलिड वेव के मुकाबले, ठीक है। तो ये फेस, इसी को हम फेस कहते हैं, ठीक है। ये एंगल्स की टर्म में जब हम बात करें तब ये फेस है, ठीक है। आप यहाँ देख भी सकते हो कि यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना पाई है, ठीक है। इसका मतलब उसने पाई, मतलब कि पाई वो एक्स्ट्रा चली है यहाँ तक आने के लिए, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का कितना है, थ्री पाई है। अब देखिए हम बात करते हैं Path difference की। पाथ आपको सिंपल सा पता ही है, ये एक वेव है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का एक डिस्टेंस, एक साइकिल का जो डिस्टेंस है वो हम किस में मेजर करते हैं, लैम्डा में, ठीक है, लैम्डा में डिस्टेंस। जब हम लैम्डा में की टर्म्स में बात करें तब हम किसकी बात कर रहे हैं, Path difference की बात कर रहे हैं, सॉरी पाथ की बात कर रहे हैं, किसकी, पाथ की। एक डॉटेड वेव है, ठीक है, एक जो डॉटेड वेव है, सॉरी वेव है, वो यहाँ से शुरू हुई, यहाँ तक आई, फिर उसने एक साइकिल और कवर की और यहाँ तक पहुँच गई, ठीक है। तो मतलब कि उसने लैम्डा और ट्रैवल कर लिया, ठीक है, लैम्डा उसने और ट्रैवल कर लिया, मतलब कि टोटल जो डिस्टेंस इस डॉटेड वाली वेव ने जो ट्रैवल किया है, डॉटेड वाली वेव ने ट्रैवल किया, वो कितना किया है, टू लैम्डा, ठीक है। और जो सॉलिड वाली वेव है इसने सिर्फ लैम्डा ट्रैवल किया है, ठीक है। तो मैं इसमें जो Path difference निकालूँ तो कितना डिस्टेंस उसने ज़्यादा ट्रैवल कर लिया, तो मैं क्या करूँगा, जो ज़्यादा वाली वेव है उसका पाथ माइनस जो कम वाली वेव है उसका पाथ इक्वल्स टू, मतलब कि लैम्डा जो डिस्टेंस है उसने ज़्यादा ट्रैवल कर लिया, मतलब कि पाथ उसने लैम्डा ज़्यादा ट्रैवल कर लिया। तो दोनों में जो Path difference है वो कितना लैम्डा है। मैं इनको अलग-अलग से समझा देता हूँ आपको। जैसे एक वेव है जो जिसने इतना ट्रैवल डिस्टेंस ट्रैवल किया, मतलब कि लैम्डा ट्रैवल किया, एक साइकिल मतलब लैम्डा डिस्टेंस, ठीक है। और दूसरी वेव जो है उसने ऐसे, ठीक है, और एक डिस एक साइकिल उसने और कवर कर ली, मतलब कि ये टोटल साइकिल कितनी होगी, टू लैम्डा होगी ना, ठीक है। तो इन दोनों में जो Path difference होगा वो कितना होगा, टू लैम्डा माइनस लैम्डा, ठीक है, इज इक्वल टू लैम्डा, मतलब कि इन दोनों में जो Path difference है वो कितना है, लैम्डा, ठीक है। तो Path difference का मतलब ये होता है कि कितना लैम्डा उसने आगे ट्रैवल कर लिया, ठीक है। या हम कह सकते हैं कितनी साइकिल उसने ट्रैवल कर ली और इस एक साइकिल किसके इक्वल है, लैम्डा के इक्वल है, ठीक है। अब देखिए, अब Path difference और Phase difference में क्या रिलेशन है, ठीक है। मैं Path difference और Phase difference में क्या रिलेशन है वो बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है। जैसे ये एक वेव है, ये एक वेव है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से यहाँ मतलब ये ज़ीरो है, ये पाई है, ये टू पाई है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, लैम्डा है, ठीक है। तो यहाँ आप सीधा देख सकते हो कि एक लैम्डा किसके इक्वल है, जब मैं फेस की टर्म्स में बात, बात करूँ तो लैम्डा किसके इक्वल है, टू पाई के इक्वल है, ठीक है। मतलब कि एक वेवलेंथ किसके इक्वल होती है, टू पाई के इक्वल होती है। ऐसे आप याद रख सकते हो। यहाँ इसका एक फॉर्मूला भी है, ठीक है, फे, Phase difference और Path difference का। तो Phase difference किसके इक्वल होता है, Phase difference हमारा होता है, phase difference is equals to, phase difference is equals to two pi by lambda, two pi by lambda into path difference, into path difference, ठीक है। जो Phase difference है वो two pi by lambda into path difference के इक्वल होता है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि जो आपका Path difference है ना लैम्डा है, ठीक है, Path difference कितना है, लैम्डा है, ठीक है। तो यहाँ मैं Path difference की जगह लैम्डा पुट कर देता हूँ, ठीक है। तो हमारा Phase difference कितना आ जाएगा, phase difference, sorry phase difference, ये Phase difference कितना आ जाएगा, लैम्डा से लैम्डा कट गया तो टू पाई आ गया, ठीक है। ऐसे हम इस फॉर्मूले से हम जब हमें Path difference पता था हम Phase difference पता कर सकते हैं, ठीक है। और तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ फेस और Path difference को, ठीक है। जैसे कि ये दो सोर्सेज हैं लाइट के, ठीक है, और ये स्क्रीन है, ठीक है। अब देखिए इस पॉइंट पे मुझे क्या पता करना है कि Path difference कितना है, Path difference. तो देखिए अब एक वेव तो ऐसे यहाँ तक आएगी, ठीक है, एक वेव यहाँ से यहाँ तक आएगी, ठीक है। अभी एक वेव यहाँ से यहाँ तक आ रही है, एक वेव यहाँ से यहाँ तक आ रही है। अब देखिए जो ये वेव है इसने यहाँ से यहाँ आने तक कितना पाथ, मतलब कितनी साइकिल्स ट्रेवल की होंगी, साइकिल, एक साइकिल मैंने फिर से बता देता हूँ, ये एक साइकिल होती है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो इसने ऐसे ही एक साइकिल, फिर दो साइकिल, तीन साइकिल ऐसे कर करके यहाँ तक हमने मतलब कि इसने ट्रैवल किया होएगा, ठीक है। और इसने भी ऐसे ट्रैवल किया होएगा। तो किसने ज़्यादा साइकिल ट्रैवल की, इसने, इसने ज़्यादा साइकिल ट्रैवल की होएगी, ठीक है ना। तो हम यहाँ से देख सकते हैं इसने जो है, इसने पाथ जो ज़्यादा ट्रैवल किया है, इसने पाथ ज़्यादा ट्रैवल किया है मुकाबले इसके, ठीक है। तो मतलब कि इन्होंने इंटरफेयर किया ना यहाँ आके, तो इंटर, दोनों लाइट्स यहाँ तक पहुँची, ये भी लाइट यहाँ तक पहुँची, ये भी लाइट यहाँ तक पहुँची, ठीक है। अब मैंने आपको बताया जैसे यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करते हैं हम, ठीक है, ऐसे, और ये एक स्क्रीन है, तो यहाँ से लाइट एक क्रेस्ट जाती है, फिर एक ट्रफ, ये क्रेस्ट फिर ट्रफ, ये क्रेस्ट फिर ट्रफ, क्रेस्ट फिर ट्रफ, ऐसे ये बड़ी होती जाएगी। अब यहाँ तक मान लेते हैं ये पॉइंट हम एक कंसीडर कर लेते हैं। अब हमें क्या पता कि इसकी क्रेस्ट यहाँ तक पहुँची है या इसकी ट्रफ यहाँ तक पहुँची है, ठीक है। मतलब कि इसकी कौन सी यहाँ क्रेस्ट पहुँची है, ट्रफ पहुँची है, यहाँ इसकी क्रेस्ट पहुँची है, ट्रफ पहुँची है। इंटरफेयर करके कुछ ना कुछ तो ये बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये इनके ऊपर ही डिपेंड करता है कि यहाँ इसकी इनकी क्रेस्ट पहुँची है या ट्रफ पहुँची है, ठीक है, किसकी ट्रफ पहुँची है, किसकी क्रेस्ट पहुँची है, या दोनों की क्रेस्ट पहुँची है, ठीक है, इसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है।
तो जैसे इस केस में जब आपको Path difference निकालना हो तो आप इस पाथ को इसमें से माइनस कर दो, ठीक है। आपको ये पाथ किस तरह निकालना है, ठीक है, और इस पाथ को इसमें से माइनस कर देना है। तो हमें, हम ऐसे तो निकाल नहीं सकते, अब एक साइकिल हमने गिनी, दो साइकिल गिनी, थ्री, तीन साइकिल गिनी, ये तो निकालना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए हम यहाँ से यहाँ तक का पूरा डिस्टेंस ही निकाल लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें पता है यहाँ से मतलब कि लैम्डा की टर्म्स में निकाल लेते हैं हम, ठीक है, लैम्डा की टर्म्स में हम निकाल सकते हैं यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है। तो हम यहाँ लैम्डा की टर्म में बात करते हैं, फिर ये इसको इसमें से माइनस कर देते हैं, ठीक है, ऐसे हम निकाल सकते हैं। तो Path difference और Phase difference के लिए आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, phase difference equals to two pi lambda into path difference, ठीक है। जी आपको ये फॉर्मूला नहीं याद हो रहा तो देखिए जी आपको कहा गया है कि आपके पास टू लैम्डा है, ठीक है, आपके पास क्या है, टू लैम्डा है, इसको फेस में चेंज करो, ठीक है। तो आपको पता है एक लैम्डा किसके इक्वल है, टू पाई के इक्वल है। यहाँ से आप, यहाँ से भी आप देख सकते हो एक लैम्डा टू पाई के इक्वल है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस जे हम फेस के टर्म्स में देखें तो टू पाई है, और जे हम पाथ के डिफरेंस में देखें तो लैम्डा है। तो हम यहाँ से ऐसे मान चल, मान के चल लेते हैं कि लैम्डा टू पाई के इक्वल है, ठीक है। तो देखिए टू लैम्डा है, इसको आपको path difference sorry phase difference में चेंज करना है, तो लैम्डा की जगह आप क्या पुट कर दो, टू पाई, क्योंकि आपको टर्म किसकी टर्म में चाहिए, पाई की टर्म में चाहिए, तो ये आ जाएगा two lambda is equals to two into two pi, lambda की जगह आपने टू पाई पुट कर दी, तो ये आपका आ गया Phase difference फोर पाई, ठीक है, फोर पाई आ गया, आपने four pi phase difference travel किया है। टू लैम्डा का क्या मतलब है, दो साइकिल्स, ठीक है ना, तो ये टू पाई, ये थ्री पाई, तो ये फोर पाई, ठीक है। तो ऐसे आप देख सकते हो कि यहाँ एक लैम्डा आपने ये और ट्रैवल किया, इसका मतलब आपने फोर पाई डिस्टेंस ट्रैवल किया, ठीक है। तो ये था आपका Phase difference और Path difference में डिफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे एनालिटिक ट्रीटमेंट ऑफ इंटरफेरेंस, ठीक है।